सो आज हम जो पोइम की बात करने वाले हैं वो पोइम है Daffodils, और फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस में थर्ड नंबर पे ये दे रखी है। नंबर मैटर नहीं करता हालांकि, लेकिन हम थोड़ा सीक्वेंस से ही पढ़ रहे हैं। और Daffodils जो पोइम है वो it is written by William Wordsworth, और विलियम Wordsworth जो है वो एक रोमांटिक पोइट माने जाते हैं। और थोड़ा सा ये दिमाग में रखना है हमें कि जो आजकल चलन में वर्ड है रोमांटिक, ये वो रोमांटिक नहीं है, ओके। या क्योंकि चलन में रोमांटिक जो है उसका मीनिंग तो हम सिर्फ जो लवर और बिलवर्ड उससे लेते हैं कि रोमांटिक है कोई, लेकिन यहाँ पर रोमांटिक एज जो है पूरी, रोमांटिक मूवमेंट जो है पूरा, वो इस शाब्दिक अर्थ पर, इस वर्ड मीनिंग पर बेस्ड है कि रोमांस से बना है ये ना। और रोमांस का मीनिंग है कि जब आप against the conventions, against the rules जाते हो, कोई भी रूल्स जो इस्टेब्लिश्ड हैं, जो सेट हैं, उनके अगेंस्ट अगर आप जाके बात करते हो, उनके अगेंस्ट आप बोलते हो, तो आप रोमांटिक कहलाओगे। तो ये रोमांटिक का असली मीनिंग है। इसको बाद में सोसाइटी के लोगों ने चेंज कर दिया और आज हम कुछ और मीनिंग देखते हैं उसका। वैसे मैंने एक क्वेश्चन नहीं पूछा आप लोगों से कि मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है आप लोगों को? निशा और Dharmpal ji, am I audible? पता लगे मैं बोले जा रहा हूँ और मेरी आवाज़ आपको सुनाई नहीं दे रही हो। Okay, I got a message, तो इसका मतलब I am audible. So Daffodils poem की बात करने वाले हैं। इससे पहले कि हम पढ़ना शुरू करें, एक आखिरी बात कि Daffodils पोएम जो है उसका जो ओरिजिनल टाइटल है वो Daffodils नहीं है, ओके। Daffodils हम उसको पॉपुलरली बोलते हैं और ख़ासकर इंडिया में बोलते हैं। इसका जो ओरिजिनल टाइटल है वो I wandered lonely as a cloud, जो इसकी पहली लाइन है वही इसका ओरिजिनल टाइटल है। तो आप याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे कि Daffodils पोएम का जो ओरिजिनल टाइटल है या अदर टाइटल है वो क्या है, तो आपको याद रखना है I wandered lonely as a cloud. So इसी बात के साथ हम अपनी आज की क्लास शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो I wandered lonely as a cloud, ये 1807 में, 1807 में जो है पब्लिश हुई थी। और किस कलेक्शन में पब्लिश हुई थी? Poems in two volumes. Okay, poems in two volumes. और इसको Daffodils नाम से भी जानते हैं, लेकिन हम तो Daffodils नाम से ही जानते हैं एक्चुअली ये, क्योंकि जो कंटेंट है वो अच्छी बुक से लिया गया है, जहाँ पर इसका नाम I wandered lonely as a cloud, मैं एक अकेले क्लाउड की तरह भटकता था। ये तो इसकी हिंदी कर रहा हूँ मैं भी, हालांकि हम जानते हैं कि हिंदी करने से काम नहीं चलेगा सिर्फ। तो और Daffodils नाम क्यों पड़ा? क्योंकि नेचुरल सी बात है कि इस पोइम में जो फोकस है, जो सारा सेंटर किया गया है, किसके ऊपर है वो Daffodils जो फ्लावर्स होते हैं, जो फूल होते हैं, उनके ऊपर बात की गई है, इसलिए इस पोएम को हम Daffodils पोएम के नाम से जानते हैं। तो याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन क्या बना, 1807 बना एक तो, एक पोएम्स इन टू वॉल्यूम्स क्वेश्चन बन गया, और तीसरा क्वेश्चन बन गया कि इस पोएम का जो अदर टाइटल है वो क्या है। ठीक है, तीन क्वेश्चन यहाँ से सीधे सीधे बन गए। तो ये टेक्स्ट है पोएम की। इससे पहले कि अपन टेक्स्ट पढ़ें, थोड़ा सा अपन कुछ और बातें कर लेते हैं। तो पोएम जो है उसकी स्ट्रक्चर की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो ये पोएम जो है इसको मैं सही करता हूँ पहले तो। Okay, now it's good. ये जो पोएम है ये 4 स्टैंजाज में बटी हुई है। ओके, 4 स्टैंजाज है इसमें, और ईच स्टैंजा कंटेन्स 6 लाइंस, प्रत्येक स्टैंजा में 6 लाइंस हैं। ओके, और इसका मीनिंग क्या हुआ कि ये पोएम में टोटल कितनी लाइन है? 24 लाइंस हैं, because 6 multiplied by 4 is equal to 24। और RPSC जो है ना वो इस तरह के क्वेश्चन बड़े आसानी से पूछ सकती है आपसे। हालांकि as a literature student and as a literature के टीचर के रूप में मुझे लगता है कि ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाने चाहिए, अब अच्छे डीप क्वेश्चन पूछे जाने चाहिए, लेकिन इसका कोई इलाज नहीं है, वो पूछते हैं। तो अब याद रखिएगा 24 लाइन्स हैं इसमें, स्टेंजा कितने हैं इसमें? 4 स्टेंजाज हैं। अब आगे चलते हैं कि जो स्टेंजाज हैं उनकी राइम स्कीम क्या है। तो स्टेंजाज की राइम स्कीम बड़ी सिंपल है, A B A B C C, 6 lines हैं प्रत्येक स्टेंजा में। तो प्रत्येक स्टेंजा की राइम स्कीम क्या है? A B A B C C. A B A B का मीनिंग हुआ कि पहली और तीसरी लाइन राइम कर रही है ए और ए, और दूसरी और चौथी लाइन राइम करेगी बी और बी, और उसके बाद में पांचवी और छठी लाइन राइम करेगी। तो A B A B C C इसकी राइम स्कीम है। ओके, now जो आखिरी बात आती है स्ट्रक्चर के बारे में, वो आती है कि इसका मीटर कौन सा है। ओके, तो पहले मैं आपको सोनेट में बता चुका हूँ कि भी आयम्बिक पेंटामीटर होता है। आयम्बिक का मीनिंग क्या होता है? एक अनस्ट्रेस्ड और एक स्ट्रेस्ड सिलेबल जब आता है तो वो आयम्बिक कहलाता है, है ना।
लेकिन यहाँ पर पेंटामीटर नहीं है, यहाँ पर टेट्रामीटर है। मतलब यहाँ पर 5 जोड़ियाँ नहीं हैं, यहाँ पर टेट्रा मीनिंग चार जोड़ियाँ हैं। तो मतलब ये हुआ कि यहाँ पर 5 फीट ना होकर 4 फीट हैं, और उन 4 फीट का सीक्वेंस क्या है कि वर्ड इसमें आएंगे तो एक अनस्ट्रेस और एक स्ट्रेस आएगा। ओके, तो आयम्बिक माने अनस्ट्रेस स्ट्रेस और टेट्रा माने 4, यानी कि 4 फीट, यानी कि 8 सिलेबल्स। पेंटामीटर में 10 सिलेबल थे तो टेट्रामीटर में कितने होंगे? टेट्रामीटर में 8 सिलेबल्स होंगे। चलिए, ये तो बात थी पोएम की स्ट्रक्चर की। नाउ थोड़ा सा टोन की बात भी कर लेते हैं, उसके बाद इस स्लाइड के बाद हम जस्ट पढ़ना शुरू कर देंगे किसको, टेक्स्ट को। Now tone की बात करें तो इसमें अगेन हर पोएम की तरह टोन्स तो अलग अलग हैं, लेकिन हाँ ये बात अपन बोल सकते हैं कि इसमें एक टोन जो है वो डोमिनेंट है पूरी पोएम में जो रहेगी। वैसे तो लाइन दर लाइन, लाइन प्रति लाइन जो है टोन में हल्के हल्के चेंजेस होंगे, लेकिन ओवरऑल जो टोन है इसकी बच्चों वो ट्रैंक्विल और जोयस। ट्रैंक्विल बोल सकते हो आप काम को, शांत जिसको बोलते हैं, और जोयस बोलते हैं किसको, जो हैप्पी हो। तो मतलब शांति और खुशी वाली पोएम टोन जो है इस पूरी पोएम में आपको देखने को मिलेगी। तो इसका जो अगर क्वेश्चन बनता है तो आपको ट्रैंक्विल या जोयस जहाँ भी मिलेगा, आपको काम या हैप्पी जहाँ भी मिलेगा वो इसका आंसर होगा, पहली बात तो। लेकिन ये भी जानना जरूरी है आपके लिए कि ऐसा नहीं है कि इसी दो टोन से ही हम पूरी पोएम को ख़त्म कर सकते हैं। पोएम जब शुरू होती है तो it is full of emotions, तो इमोटिव टोन है। उसके बाद इसमें एक्सप्रेसिव टोन भी है, because वो बहुत ही ईजी और बहुत ही डीप तरीके से अपने थॉट्स को एक्सप्रेस कर रहा है। थॉटफुल तो है ही है और हाइपरबोलिक भी है, कुछ बीच में हाइपरबोली भी यूज़ करता है ये। तो जहाँ जहाँ भी Daffodils की बात आएगी वहाँ वहाँ पर आपको इसके एक्सप्रेशन जो है वो हाइपरबोलिक मिलेंगे, मतलब ये बातों को बढ़ा चढ़ा के बोलेगा, चाहे वो ये बोलना हो कि 10,000 देख लिए मैंने एक बार में ही फ्लावर्स, चाहे वो ये बोलना हो कि स्टार्स की तरह फैले हुए थे, जैसे स्टार्स मिल्की वे में फैले हुए हैं, हमारी जो आकाश गंगा में फैले हुए हैं, वैसे ही ये फ्लावर्स फैले हुए थे। तो ये लाइन दर लाइन चेंज होती है, स्टैंजा दर स्टैंजा चेंज होती है, लेकिन ओवरऑल जो पूरी पोइम है, अगर क्वेश्चन बनता है आपका कि Daffodils पोइम में टोन क्या है, तो आप दो में से एक कोई भी आपको दे रखा होगा जो, या दोनों दे रखे हैं तो बहुत अच्छी बात है एक ही ऑप्शन में।
ट्रैंक्विल और जॉयस। ट्रैंक्विल का मतलब काम, शांत, और जॉयस का मतलब हैप्पी। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। इन्हीं शब्दों के साथ हम इस पोएम की जो टेक्स्ट है उसको थोड़ा सा पढ़ना आज शुरू करेंगे। ओके, आपको बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा होगा, सही है। Now text पढ़ते हैं पोएम की, शुरुआत करते हैं। I wandered lonely as a cloud. पहली ही लाइन जो है उसमें हमें एक सिमली देखने को मिल रही है, और सिमली आप सब जानते हैं कि ये एक तरह की डायरेक्ट कंपैरिजन होती है, है ना। कंपैरिजन नहीं होती है, कंपैरिजन बोलते हैं कुछ लोग, it's not comparison, it's comparison. Okay, तो पहली लाइन में हमें एक कंपैरिजन मिल रही है, लाइक और एज का यूज हो रहा है, और वो कंपैरिजन क्या हो रही है कि Wordsworth का जो घूमना या भटकना है, वैसे वैंडर्ड का मीनिंग भटकना होता है, और भटकना वर्ड जब आता है तो उसका मतलब होता है कहीं ना कहीं पर्पसलेसनेस दिखाई जा रही है। पर्पसलेसनेस का मतलब बिना किसी उद्देश्य के ऐसे ही भटकना। ओके, तो भटक रहा था, कैसे भटक रहा था? एज ए क्लाउड, एक बादल की तरह। तो ये सीधी सीधी सिमली है बच्चों, आसान जरूर है लेकिन you can never tell कि RPSC क्या पूछेगी, तो आपको पता होना चाहिए। तो मैं एक बादल की तरह अकेला अकेला भटक रहा था, और बादल कौन सा? बादल को भी डिफाइन किया गया है, that floats on high over vales and hills. वो बादल जो बहुत ऊंचाई पर, वेल्स यानी कि वैली घाटियां, एंड हिल्स और पहाड़ियों के ऊपर फ्लोट। फ्लोट वर्ड जो है बच्चों वो दोनों के लिए यूज होता है, पानी में तैरने के लिए भी और हवा में तैरने के लिए भी। तो यहाँ पर नेचुरल सी बात है कि बादल पानी में तो तैर नहीं रहा, तो वो हवा में ही तैर रहा है। तो वो बादल जो घाटियों और पहाड़ियों के ऊपर तैरता है हवा में, उसकी तरह मैं भी अकेला अकेला भटक रहा था। और जब मैं भटक रहा था तब क्या हुआ? When all at once I saw a crowd, जब मैंने तुरंत एक साथ अचानक से देखा, क्या देखा? A crowd, a host. देखिए क्राउड और होस्ट दोनों ही वर्ड जो हैं यहाँ पर आपको दो दो फिगर्स ऑफ स्पीच मिलेंगे। देखिए पहली बात तो ये मीनिंग देखो, इनकी हिंदी मीनिंग क्या है। क्राउड मैंने भीड़ होती है, होस्ट मैंने ग्रुप होता है। ठीक है, तो मैंने एक भीड़ देखी है, मैंने एक ग्रुप देखा, किसका? golden daffodils का। तो अब फिगर ऑफ स्पीच की बात करें तो यहाँ पर जो प्राइमरी फिगर ऑफ स्पीच मान सकते हैं वो तो मान सकते हैं किसको, कि यहाँ पर नॉन लिविंग Daffodils जो हैं उनको क्राउड के रूप में प्रेजेंट कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये पर्सोनिफिकेशन हो गया। लेकिन यहाँ पर मेटाफोर भी है। क्यों मेटाफोर है? क्योंकि वो बोल रहा है कि वो उस तरह से थे जैसे कि लोगों की भीड़ होती है, लेकिन तरह से वर्ड तो यहाँ पे आ नहीं रहा। वो कल वाली बात होगी ना कि अगर तरह से होता, क्राउड की तरह से मैंने देखा उनको, या वो क्राउड की तरह से खड़े थे, तब तो ये क्या होती, सिमली होती। और जब मैंने क्राउड की तरह से में से तरह निकाल दिया तो वो खुद ही क्या बन गए, क्राउड बन गए। तो Daffodils कभी क्राउड नहीं होते। और ये मेटाफर और पर्सनिफिकेशन दोनों हो गया, दोनों में सेम चीज लागू होगी क्राउड और host में। अब मैं आपका एक कंफ्यूजन दूर करना चाहूंगा। शुरू की कुछ क्लासेस जो हैं वो हमारे बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग करने वाली भी होनी चाहिए। तो मैं आपका एक कंफ्यूजन दूर करना चाहूंगा। हो सकता है आप में से कुछ लोगों को पहले से ये बात पता हो कि पर्सोनिफिकेशन जो होता है स्टूडेंट्स, यानी कि मानवीकरण जो होता है, वो एक तरह का मेटाफोर ही होता है। ओके, मेटाफोर जो होता है वो हमेशा पर्सोनिफिकेशन हो ये जरूरी नहीं है, लेकिन पर्सोनिफिकेशन हमेशा ही क्या होगा, एक तरह का मेटाफोर होगा। क्यों होगा, इसको हम उदाहरण द्वारा समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल, if I से कि the flowers were talking to me, the flowers were talking to me, तो इसमें कहीं ना कहीं ये बात तो छिपी हुई है ही है ना कि फूल मुझसे बात कर रहे थे, तो ये पर्सनिफिकेशन दिख रहा है आपको साफ साफ है, क्योंकि फूलों को इंसानों की तरह बिहेव करते दिखाया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं इसमें ये बात छिपी हुई नहीं है क्या कि फ्लावर्स जो हैं जब वो मुझसे बात कर रहे थे तो they were behaving like human beings, they were behaving like human beings. तो अब लाइक वर्ड मैंने लगाया है, लाइक वर्ड लगा हुआ नहीं है। वही सेम बात कि यहाँ पर अगर आप लाइक को हटा दो कि फूल जो हैं मुझसे बात कर रहे थे ह्यूमन बींग्स की तरह, तब तो ये सिमली होती। क्या होती? सिमली। लेकिन यहाँ तो ये बोल रहा है कि वो मुझसे बात कर रहे थे जैसे ह्यूमन बींग करते हैं, तो मतलब फ्लावर्स एज ह्यूमन बींग्स मुझसे बात कर रहे थे। तो आप एक बात याद रखिएगा, हालांकि इस बात को थोड़ा और समझाने की जरूरत पड़ेगी मुझे अभी, मुझे I know that कि ये बात पहली बार में समझ नहीं आएगी। जो बात मुझे लंबा समय लगा है समझने में, वो आपको एक ही बार में समझ नहीं आ जाएगी, पर चिंता मत करिएगा, ये बात मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझा कर छोड़ूंगा कि मेटाफोर और पर्सोनिफिकेशन बहुत बहुत ज़्यादा अलग अलग चीज़ें नहीं है। पर्सोनिफिकेशन जो है वो हिस्सा है एक बड़ी लिटरेरी टर्म का, इसका नाम है मेटाफोर। तो याद रखिएगा पर्सोनिफिकेशन एक तरह का क्या होता है, मेटाफोर ही होता है। चलिए, तो जब मैंने देखा अचानक से क्या, एक भीड़ देखी मैंने, एक ग्रुप देखा golden Daffodils का। अब golden का मतलब वो सोने के तो है नहीं, फूल है तो फूल ही होंगे, लेकिन वो golden क्यों है? Because उनका जो कलर था वो ब्राइट येलोइश कलर था, है ना। ब्राइट येलोइश माने चमकीला और पीला, जैसा गोल्ड का होता है वैसा।
Beside the lake beneath the trees, और मैंने कहाँ देखा उनको? लेक के पास। ये आपको नोट्स में मिल जाएगा, उल्स वाटर लेक थी, तो उस लेक के पास में साइड में लगे हुए देखा मैंने, बीनीथ the trees, और उस लेक के साइड में जो ट्रीज थे उन ट्रीज के बीनीथ मैंने नीचे ये Daffodils जो हैं वो लगे हुए थे। Fluttering and dancing in the breeze, fluttering and dancing, again personification. फड़फड़ा रहे थे, फड़फड़ा रहे थे, ये तो मान सकते हैं कि पर्सोनिफिकेशन नहीं है, ये तो हवा के कारण फूल जो हैं, पत्ते जो हैं वो फ्लटर करते हैं। लेकिन जो दूसरा वर्ड है डांसिंग, डांस कर रहे थे वो इन ब्रीज, ये पर्सोनिफिकेशन है। कैसे भाई? डांस कौन कर सकता है? ईंट पत्थर ये डांस कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते ना। डांस कौन कर सकता है? समवन who is living, जो जीता जागता इंसान हो या कोई लिविंग बीइंग हो, सजीव हो। तो ये डांस कर रहे थे, मतलब इनको सजीवों की तरह रिप्रेजेंट किया गया है। इसका मतलब ये कौन सा फिगर ऑफ स्पीच हुआ? पर्सोनिफिकेशन, मानवीकरण। तो मैंने उनको देखा एक लेक के पास, पेड़ों के नीचे, जब वो फड़फड़ाते हुए डांस कर रहे थे हवा के साथ साथ, हवा के साथ साथ। तो ये पहला स्टैंजा है पोएम का कि मैं एक बादल की तरह तन्हा अकेला भटक रहा था, उस बादल की तरह जो पहाड़ियों और वादियों के ऊपर तैरता है। जब मैंने अचानक से एक भीड़ देखी, एक ग्रुप देखा सुनहरे रंग के golden Daffodils का। वो कहाँ थे? लेक के पास में और पेड़ों के नीचे, और वो फड़फड़ा रहे थे और डांस कर रहे थे हवा के अंदर या हवा के साथ साथ। तो ये तो था बच्चों आपका पहला स्टैंजा। आगे चलते हैं, दूसरे स्टैंजा की बात करते हैं। आज धर्मपाल आप जो हैं कंटिन्यू जुड़े हुए हैं, उसका मतलब आपने फ़ोन चेंज किया है, तो you are able to attend the live classes now. I hope all is well now. Stanza 2 की बात करते हैं। तो वो डांस कर रहे थे और डांस करते करते फिर ये Wordsworth क्या बोलता है कि continuous as the stars that shine. और वो यहाँ पे सिमली आ रही है, साफ साफ दिख रही होगी आपको, कंटिन्यूस एज, लाइक और एज का प्रयोग करते हुए उन फूलों को वो कंपेयर कर रहा है कि इनसे स्टार्स से। और वो उनकी जो कतार थी, उनकी जो पंक्ति थी, उनकी जो लाइन थी, वो ऐसे कंटिन्यूस थी जैसे कि स्टार्स होते हैं, तारे होते हैं, that shine जो चमकते हैं, एंड ट्विंकल, एक ही बात है, टिमटिमाना, on the Milky Way. Milky Way हमारी जो आकाश गंगा है उसका नाम है, है ना, और बहुत ही हिंदी सा नाम है, निहारिका नाम है हमारी आकाश गंगा का, बट it doesn't matter, आप मिल्की वे याद रखिएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और मिल्की वे का एक नाम और भी है, दुग्ध मेखला, बट इतना हिंदी करने की आवश्यकता हमें नहीं है। आपको याद रखना है कि फूलों को वो कंपेयर कर रहा है किससे? स्टार्स से, उन स्टार्स से जो मिल्की वे में चमकते हैं और टिमटिमाते हैं।
They stretched in never ending line, और वो कभी भी ना खत्म होने वाली लाइन में स्ट्रेच्ड, फैले हुए थे। मीन्स ऐसा लग रहा था उनको देखकर कि उनकी लाइन कभी खत्म ही नहीं होगी। और ये बात कोई बहुत ज़्यादा इमेजिनरी या बहुत ज़्यादा काल्पनिक नहीं है। क्यों भाई? क्योंकि हमारी जो विजन है, हमारा जो विजन होता है, हमारी जो दृष्टि होती है, उसकी एक लिमिट होती है ना। और कोई चीज़ अगर लंबी है, बहुत बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा का मतलब 1 किलोमीटर भी लंबी लाइन है, तो हमें तो दूर से देखने पे ये लगेगा कि ये तो लाइन कभी ख़त्म ही नहीं हो रही है ना। तो इसलिए ऐसा लग रहा था कि वो कभी ख़त्म ही नहीं होंगे। Along the margin of a bay, margin मैंने किनारा, बे मैंने खाड़ी, खाड़ी जो होती है उसके किनारे पे वो लगे हुए थे और फैले हुए थे ऐसे जैसे आकाश गंगा में तारे फैले होते हैं। एंड उनको देखकर लग रहा था कि their line, their queue will never end, उनकी लाइन उनकी क्यू कभी खत्म नहीं होगी। 10,000 saw I at a glance, ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाती है RPSC के हिसाब से। दो क्वेश्चन बहुत सीधे सीधे बनते हैं इससे। एक क्वेश्चन फैक्चुअल क्वेश्चन, जो अगेन मैं कह रहा हूँ कि RPSC को नहीं पूछना चाहिए, लेकिन पूछा गया है ये क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन कब पूछा गया है? उस एग्जाम में जिस एग्जाम को मैंने क्लियर किया था 2015 वाले एग्जाम में। तो सीधा सीधा क्वेश्चन क्या था कि पोइट जो है उसने कितने फ्लावर्स देखे थे? तो कितने देखे आपके सामने लिखा हुआ है 10,000। ओके, हालांकि मुझे इस क्वेश्चन में थोड़ी सी आपत्ति है, पर वो आपत्ति लगाने का कोई मतलब नहीं था क्योंकि मेरा एग्जाम क्लियर हो गया था। आपत्ति क्या थी कि उसने टोटल फूल 10,000 नहीं देखे थे, उसने 10,000 एक ग्लांस में, एक झलक में देख लिए थे। मतलब एक बार में ही उसने कितने फ्लावर्स देख लिए थे? 10,000। बट फिर भी अगर क्वेश्चन आता है तो याद रखिएगा। दूसरी बात, इसमें एक फिगर ऑफ स्पीच है, और वो फिगर ऑफ स्पीच कौन सा है? हाइपरबोली। हाइपरबोली कैसे हुआ बच्चों? क्योंकि बच्चों 10,000 वर्ड यूज कर लेना उन फूलों को बिना काउंट किए, 10,000 नंबर कोई छोटा नंबर नहीं है। अगर वो काउंट करके मशीन से कैसे भी बोलता कि मैंने गिना उनको और मैंने देखा कि वो 10,000 थे, तो फिर ये हाइपरबोली नहीं होता। यस गरिमा बिल्कुल सही, हाइपरबोली है। और लेकिन उसने बिना गिने बोल दिया कि मैंने एक बार में ही कितने देख लिए? 10,000। और कहीं ना कहीं इसको हाइपरबोली बनाने में जो मेन कंट्रीब्यूशन है वो इस वर्ड का भी है। किस वर्ड का? एट अ ग्लांस, एक ही झलक में। वैसे अगर नॉर्मली बोलता कि मैंने 10,000 फूल देखे तो मे बी शायद ये हाइपरबोली नहीं बनता, लेकिन ये बोल रहा है कि मैंने एक ही झलक में 10,000 देख लिए। तो भाई ये तो हो गया ना हाइपरबोली, कि भाई एक झलक में 10,000 देख लिए, क्या बात है, इतने सारे। तो इसलिए ये हाइपरबोली है। Tossing their hats in sprightly dance, tossing their hats, again personification, अपने सिरों को टॉस मैंने हिलाना इस तरह से, है ना, क्योंकि फूल थे वो हवा में हिल रहे होंगे ऐसे, बट यहाँ पर टॉसिंग their heads, अपने सिरों को हिला रहे हैं, तो सिर वर्ड अपने आप में ही यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन हिंट करता है, और सिरों को हिला रहे थे नेचुरली वो पर्सोनिफिकेशन की बात कर रहे हैं, मानवीकरण की बात कर रहे हैं। इन स्प्राइटली डांस, स्प्राइटली माने हेवनली, है ना, स्वर्गीय, या स्वर्गीय मतलब मरा हुआ नहीं, स्वर्गीय मतलब देवी है। डांस, डांस वर्ड यूज करना भी अगेन पर्सोनिफिकेशन है कि वो फूल जो हैं वो डांस करते हुए अपने सिरों को हिला रहे थे, जैसे कि कोई हेवनली दृश्य हमें दिख रहा हो, जैसे कि हमें कोई बहुत ही खूबसूरत दृश्य दिख रहा हो। तो ये स्टूडेंट्स बात थी टू स्टैंजास की इस पोएम के, और इन टू स्टैंजास से let's see कि कोई क्वेश्चन बनता है या नहीं बनता है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, दो स्टैंजास कल पढ़ेंगे अपन। What is the poem I wandered lonely as a cloud about? सबसे सिंपल क्वेश्चन बन सकता है जो मैंने बना दिया, तो याद रखिएगा सिंपल क्वेश्चन से काम नहीं चलेगा। तो आपको आंसर पता लग गया होगा बिना देखे ही, because this poem is all about a group of daffodils. उसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं जिनके आंसर नहीं है, लेकिन देखना ये है कि वो, चलिए ये मैं बता चुका हूँ आपको। What is the mood of the poem? फटाफट से आप तीनों को आंसर देना है। What is the mood of the poem? A, B, C और डी। जॉयफुल, मेलंकली, मेलंकली दुख से भरा, एंग्री गुस्से से भरा हुआ, sarcastic. Yes, absolutely right. Dharampal ji आप भी फटाफट से आंसर कर दो, फिर आगे चलते हैं। तो बिना किसी डाउट के हम बोल सकते हैं कि this is a poem which is full of joyfulness, the joyfulness that comes from the company of nature, because nature ही तो है daffodils और क्या है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए फटाफट। Where does the speaker see the daffodils? A, B, C और डी। फटाफट, फास्ट एंड फ्यूरियस बनकर। गुड।
बिल्कुल सही बात है ये कि इसका आंसर है इन अ वैली, है ना। यहाँ पर डेजर्ट, फॉरेस्ट और गार्डन की बात नहीं हुई है, तो वैली में ही, एक घाटी में वो उनको देखता है और बोलता भी है कि मैं उस बादल की तरह था जो घाटियों के ऊपर और पहाड़ियों के ऊपर मंडराता है, लेकिन वो घाटियों के ऊपर नहीं मंडरा रहा था, पोइट तो घाटी में घूम रहा था लेक के बिल्कुल साथ में। golden daffodils word क्यों यूज किया गया भाई? What do you say, what is the meaning of the phrase golden daffodils? Of course C answer होगा। एंड निशा जो है मुझे लगता है अननोइंगली, इसमें अपन ये जो बात करने वाला ऑप्शन है ना चैट में, इसको भी डेफिनेटली शुरू करेंगे जब हमारी क्लासेस पूरी फ्लो में चल पड़ेंगी। अभी तो मैं देख रहा हूँ कि जिन 12-13 लोगों ने कोर्स लिया है उनमें से 3-4 लोग ही लाइव क्लासेस लेते हैं। थोड़ा धीरे धीरे 4-5-7 दिन में पूरा सिस्टम बन जाएगा। और मुझे पिछली बार भी 29 स्टूडेंट्स मिले थे, इस बार भी मुझे इतने ही मिले तो बहुत अच्छी बात है। ज़्यादा स्टूडेंट्स की का लालच नहीं है मुझे, है ना। और पिछली बार से ज़्यादा सिलेक्शन चाहिए, लेकिन मुझे इस बार 18 से काम नहीं चलेगा। इस बार मुझे फाइनल सिलेक्शन चाहिए 20-22 कम से कम, और भी ज़्यादा मिल जाए और भी अच्छी बात है, बट that doesn't matter. तो ये कुछ बातें थी आज की हमारी क्लास में। हम बाकी बातें जो हैं वो कल की क्लास में करेंगे, कल इस पॉइंट को हम पूरा करेंगे। और मैंने PDF जो है वो ऐप में डाल दी हैं, गरिमा और निशा और जो दूसरे लोग हैं 5, 7, 10 जिन्होंने कोर्स खरीद लिया है वो देख पा रहे होंगे उन PDFs को, और स्टडी करें इन PDFs को ज़रूर, और क्लास की वीडियो को भी एक बार दोबारा ज़रूर देखें। उसके बाद जब टेस्ट दोगे आप तो फिर आपके क्वेश्चंस गलत नहीं होंगे, this is for sure. Okay, so that will be all for today. All of you have a very good night. हम क्लास के टाइम को भी बढ़ाएंगे या तो मैं तो यही प्लान भी कर रहा हूँ कि जैसे मैं जो ऑफलाइन क्लासेस दिया करता था जयपुर में, तब मैं बच्चों को नोट्स लिखवा कर बनाया करता था। और अभी ऑनलाइन क्लासेस में क्या होता है जनरली कि सब कुछ आप डिपेंड रहते हो कि सर PDF दे देंगे तो हमें कुछ लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। और ये एक बहुत ही बुरी आदत है कि आप कुछ लिखते नहीं हो। अगर आप क्लास के समय नहीं लिखते हो तो आप बाद में अपने नोट्स ज़रूर बनाओ, क्योंकि अपने नोट्स की जो वैल्यू है वो कभी भी PDF में नहीं हो सकती। ओके, सो मेरा काम आपको सलाह देना है, आप उस सलाह को फॉलो करते हो या नहीं करते हो, it is up to you. जितना ज़्यादा फॉलो करोगे उतने ज़्यादा अच्छे चांसेस होंगे सिलेक्शन के।
So good night everybody, thank you.